हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे एक और नई वीडियो में। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप किसी भी एप्लीकेशन का डाटा किस तरीके से ऑफ़ कर सकते हैं। मान लीजिए आपका फ़ोन घर में यूं ही पड़ा रहता है, ठीक है, उसको कोई भी यूज़ कर लेता है, लेकिन आपके पास कभी कभार ऐसा होता है कि आपके पास जो डाटा है, डेली का जो डाटा आता है, एम बी आपको मिलती है, वो आपकी बहुत कम बचती हैं, ठीक है, बहुत बहुत कम रह जाती हैं, आपके पास में एम बी नहीं होती हैं, ठीक है। तो आपका फ़ोन ऐसे ही घर में पड़ा रहता है, ठीक है, आपका फ़ोन कोई भी यूज़ कर लेता है और उस पर यूट्यूब खोलकर बैठ जाता है और लंबे लंबे वीडियोस देखने लगता है, या फिर इंस्टाग्राम, कुछ भी एप्लीकेशन इस तरीके की खोल कर बैठ जाता है और आपका जो डाटा है वो ख़त्म कर देता है। तो दोस्तों आज इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूँ कि आपके पूरे फ़ोन का जो इंटरनेट है वो चालू रहेगा, लेकिन किसी भी एक एप्लीकेशन का या दो एप्लीकेशन का, जितने भी आप चाहेंगे उनका इंटरनेट बंद हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन प्रेस जरूर कर देना ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशंस आपके पास सबसे पहले पहुँचे, ठीक है दोस्तों। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों देखिए, उसके लिए आपको करना क्या है, उसके लिए आपको सेटिंग्स पर चले जाना है, ठीक है। सेटिंग्स में जाने के बाद में आपको यहाँ पर एक ऑप्शंस मिलेगा देखने के लिए ऐप्स का, ठीक है। यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक कर देंगे, ठीक है दोस्तों। उसके बाद में यहाँ पर आपको ऐप मैनेजमेंट का ऑप्शन मिलेगा, आपको यहाँ पर ऐप लिस्ट करके भी ऑप्शंस मिल सकता है, ठीक है दोस्तों। अब आपको यहाँ पर देखिए ऐप मैनेजमेंट पर आप आ गए, यहाँ पर आपके फ़ोन में जितनी भी ऐप्स होंगी सब की सब यहाँ पर ओपन हो जाएंगी, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ से मान लीजिए कोई भी एक ऐप है, ठीक है, यहाँ से मैं आ, कोई भी एक, ये इंस्टाग्राम है, मैं यहाँ से इस पर इंस्टाग्राम पर ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। ऐसा दोस्तों इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। अब दोस्तों ये किसी भी ऐप को आप यहाँ से ये वाला इंटरफेस जो है ये ला सकते हैं, यूट्यूब हो गया, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम और भी स्नैपचैट वगैरह। अब दोस्तों क्या होता है कि अगर ये आपको यहाँ से नहीं मिलती है ये वाली सेटिंग्स, तो आपको करना क्या है, देखिए यहाँ पर कुछ भी है, जैसे कि व्हाट्सएप है, आप व्हाट्सएप है या फिर स्नैपचैट ले लीजिए, आपको स्नैपचैट पर क्लिक करके रखना है थोड़ी देर, ठीक है, होल्ड करके रखना है। यहाँ पर एक आई बटन आएगा, ठीक है, या फिर आपको ऐप इन्फो करके भी देखने के लिए मिल रहा होगा, ठीक है। आपको यहाँ पर आई बटन या ऐप इन्फो करके ऑप्शन आएगा, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है, ठीक है दोस्तों। आपके सामने वही वाला इंटरफेस खुल करके आ जाएगा जो कि अभी था, ठीक है दोस्तों। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको डाटा यूसेज पर चले जाना है, ठीक है दोस्तों, आपको डाटा यूसेज पर चले जाना है। उसके बाद में देखिए यहाँ पर disable mobile data, disable wifi, ठीक है, आपको इनको दोनों को यहाँ से ऑन कर देना है। दोस्तों ये जो सेटिंग्स है सबके फ़ोन में थोड़ी सी अलग अलग होती है। अगर आपके फ़ोन में ये दोनों पहले से ऑन हो तो इसको आप ऑफ़ कर देना, अगर ये आपके फ़ोन में ऑफ़ है तो इसको ऑन कर देना। अब दोस्तों होगा क्या कि जो ये स्नैपचैट है इसका जो डाटा है इंटरनेट इसका बिल्कुल बंद हो चुका है। अगर मैं इसको यहाँ से देखिए मेरा जो मोबाइल का डाटा है वो यहाँ से ऑन है, ठीक है, यहाँ से मोबाइल डाटा ऑन है। अब देखिए मैं आपको यहाँ से इसको ओपन करके दिखाता हूँ तो ये नहीं चलेगी, ठीक है दोस्तों।
देखिए दोस्तों यहाँ से ये मैंने अब यहाँ पे बता रहे हैं आपको यहाँ पर लेटर पर क्लिक कर देना है, ठीक है। आपको यहाँ पर लेटर पर क्लिक कर देना है। उसके बाद में देखिए अब इसका जो इंटरनेट डाटा है वो बिल्कुल भी काम नहीं करेगा, ठीक है दोस्तों। अब देखिए यहाँ पर मैं आपको एक और भी ऐप दिखा देता हूँ यहाँ से, ठीक है। मैं आपको यूट्यूब दिखा देता हूँ, ठीक है। आपको यूट्यूब पर क्लिक करके देखिए अभी पहले मैं आपको यहाँ से चला करके दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पर मेरी यूट्यूब जो है वो ओपन हो रही है, ठीक है। यहाँ पर यानी कि इंटरनेट जो है वो बिल्कुल चालू है। अभी थोड़ा सा स्लो चल रहा है क्योंकि मैं अंदर बैठा हूँ, ठीक है। देखिए दोस्तों यहाँ पर ये जो इंटरनेट है आपका चालू। अब दोस्तों आपको यहाँ से ऑफ करना है, ठीक है, यूट्यूब का इंटरनेट। तो आपको यहाँ पर क्लिक करके रखना है थोड़ी देर, ठीक है। यहाँ पर आपको होल्ड करके रखना है। उसके बाद में आपको यहाँ आई बटन दिखेगा, आपको आई बटन पर क्लिक कर देना है, ठीक है दोस्तों। उसके बाद में वही वाला इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। उसके बाद में आपको यहाँ पर देखिए डाटा यूसेज पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है दोस्तों। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके सामने देखिए डिसेबल मोबाइल डाटा, इसको आपको यहाँ से ऑन कर देना है। और ये डिसेबल वाईफाई, ठीक है, आपको यहाँ से इसको भी ऑन कर देना है, ठीक है दोस्तों। अब आपने ये दोनों यहाँ से ऑन कर दिया। आपके फ़ोन में अगर ऑफ़ करने का ऑप्शन हो तो आप यहाँ से ऑफ़ भी कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों यहाँ से अब मेरा जो इंटरनेट का डाटा है देखिए वो यहाँ से जो है ऑन है, ठीक है। अभी मैंने आपको यूट्यूब यूज़ करके भी दिखाया था। अब दोस्तों मैं इसको ओपन करता हूँ यहाँ से यूट्यूब को, ठीक है। देखिए दोस्तों यहाँ से ये जो यूट्यूब है मेरी, इसका जो डाटा है वो ऑफ है। अब ये यूट्यूब जो है मेरा वो बिल्कुल भी नहीं चलेगा। देखिए यहाँ से ऊपर कर रहा हूँ तो नहीं जा रहा है, ना ही नीचे आ रहा है, क्योंकि इसका जो इंटरनेट है वो यहाँ से ऑफ हो चुका है। अब आपके फ़ोन में कोई भी अगर खोलने की कोशिश करेगा, आप इसी तरीके से अपना व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, स्नैपचैट या फिर यूट्यूब जो भी आप करना चाहते हैं उस तरीके से इसका जो डाटा है उसको ऑफ़ कर सकते हैं। दोस्तों इस तरीके से आप अपना जो डाटा है किसी भी app का कर सकते हैं ऑफ़। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद, शुक्रिया।